नहीं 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 नहीं, ठीक नहीं, ठीक ठीक नहीं, नहीं नहीं नहीं, सीधा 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 सीधा, बस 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 बस।
Not bad, not bad. Now you.
और देवियों और सज्जनों, आज बात करेंगे पुनीत superman के बारे में। अरे हाँ भैया, हमारे पास भी superman था, माना एक सौ चौवालीस पी वाला सस्ता superman था, लेकिन था तो सही। एक थी हॉलीवुड की superman नाइनटीन सेवेंटी एट वाली, और फिर आए हमारे पुनीत superman. इसको खुद घंटा नहीं पता इसके पास कौन कौन सी पावर है। दुनिया गई भाड़ में, उससे मतलब नहीं, खाली लौंडियाबाजी करता है,
I love you मेरी क्यूटी भाई।
पिछवाड़ा हिला के डांस करता है, बच्चों के लिए भंडारा कराता है। पिक्चर का निमुचिया गुंडा शक्ति कपूर, जो बेरोजगार गरीब है और कलर ट्रेडिंग करके अमीर बनना चाहता है।
मैं इस दुनिया का सबसे अमीर आदमी बनना चाहता हूँ और अमीर बनने के लिए दौलत की जरूरत होती है। सारी दुनिया की हम दौलत कमा सकते हैं। एक करोड़ डॉलर का मतलब है दस करोड़ रुपया। के के वर्मा इस दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन जाएगा।
सारे गुंडों को superman से घंटा मतलब नहीं, ये लोग खुद ही एक दूसरे को मार पीट के मरे ले रहे हैं। अरे बस भैया, पूरी कहानी यही बता दूंगा, तुम लोग वीडियो यही छोड़ के भाग जाओगे। तो कहानी आगे बढ़ाते हैं। तो कहानी शुरू होती है किसी दूसरे गोले के एलियन से, जो लोग दिखते इंसान जैसे हैं, हिंदी भाषा का भी प्रयोग करते हैं और सारे के सारे केंद्रीय घुटना स्थित मंद बुद्धि विश्वविद्यालय से उत्तीर्ण वैज्ञानिक होते हैं। गोले में दर्जी का भाव स्पष्ट दिखाई देता है, क्योंकि कपड़े के नाम पर रंगीन चद्दर और घर के पर्दे ब्लैक बेल्ट के साथ लपेटे होते हैं।
हाय रे गरीबी, क्या दिन है।
और यही दिखाया जाता है पापा धर्म, जो बिना किए शर्म अपने सीनियर कमांडर से बोलता है कि खाओ अंडे। अरे मजाक था भाई, पापा धर्म बोलता है ये धरती मेरी माँ है, और एक महीने बाद ई गोला विस्फोट के साथ फट जाएगा।
ये धरती मेरी माँ है। अगर हमने इस जगह को खाली नहीं किया तो तीस दिन के अंदर अंदर मोम की तरह पिघल कर ये प्लेनेट सारी कायनात पर फैल जाएगा।
परंतु सारे वैज्ञानिक धर्म की बात को ऐसे इग्नोर करते हैं जैसे मेरे पचहत्तर परसेंट सब्सक्राइबर मेरी वीडियो आने के बाद इग्नोर कर देते हैं। इसके बाद पापा धर्म अपने बेटे को पृथ्वी पर भेजने की तैयारी करते हैं और जो बच्चा अब्बा डब्बा जब्बा से ज्यादा कुछ बोल नहीं सकता उसे धतूरा स्पेसशिप में लिटा के दुनिया भर का ज्ञान पेलते हैं।
अरे भेजो यार, भेजना है तो काहे बकैती झाड़ रहे हो।
और धतूरे के पिछवाड़े में बैटरी वाला टॉर्च लगाते ही धतूरा उड़ जाता है और अर्थ में अनर्थ करने निकल जाता है।
और उसके जाते ही गोला ब्लास्ट हो जाता है। इधर धरती में जॉनथन और मार्था केंट की जगह चाचा अशोक और चाची उर्मिला जो वाहन का दामन थामे अर्थ वॉक कर रहे होते हैं, देखते हैं कि धतूरा स्पेसशिप ने धरती की त्वचा रगड़ के चिंगारी पैदा कर दी है।
Hey, what happened?
और वहीं एक विदेशी शक्ल का एलियन बच्चा अब्बा डब्बा जब्बा करके रो रहा है। और विदेशी शक्ल का बच्चा देखते ही चचा अशोक और चाची उर्मिला बच्चे को घर ले जाते हैं।
मेरा बच्चा है तो।
और घर आते ही अपना शारीरिक शक्ति superman वाला पावर दिखाने लगता है। कभी अपने अब्बा का जब्बा मोड़ देता है, कभी अपने अब्बा का पुराना डब्बा का पिछवाड़ा उठा देता है। पार्टियों में मेहमानों के सामने आठ आने के लिए अपना आत्मसम्मान गिरा के अपना छोटा सामान उठा के मुजरा करता है। स्कूल के बच्चे अपने साथ नहीं खिलाते, पिकनिक पे भी नहीं ले जाते। और पंद्रह साल का प्यूबर्टी से जूझता लौंडा फुटबॉल को लात मार के पच्चीस साल का puneet Issar बन जाता है और शीघ्र ही ट्रेन का पतन करके उससे मैराथन खेलता है। और इधर उसका एक क्लासमेट बड़ा होके शक्ति कपूर बन जाता है, जो मूवी का मेन विलन है। और यहाँ पुनीत पहले पहुंच चुका होता है और शक्ति कपूर के मुजरे के साथ आइटम सॉन्ग स्टार्ट हो जाता है।
कहने लगे मुँह से बब्बा कहाँ गौ चिलम तमाकू को डब्बा।
देख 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 तो superman को।
ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे।
यही फर्क है क्लार्क केंट और इस फटे पैंट में। पावर मिलने के बाद वो बेचारा दुनिया बचाता है और ये चोमू चुतड़ मटका के मुजरा करता है। थोड़ी देर बाद आइटम सॉन्ग वाली आइटम का शक्ति कपूर और उसके तीन तीतर चीरहरण करने की कोशिश करते हैं।
अरे छोड़, अरे अरे छोड़।
और तभी पुनीत the superman आके तीनों तीतर के गैंग के भीतर अपना बैंग बैंग कर देता है। और एक दिन पार्टी में पुनीत को पता चलता है कि उसके पापा उसके फादर नहीं हैं।
हाँ, ये वही बच्चा जिसे मैं सड़क से उठा लाया था। अगर उस वक्त उसे उठा ना लाता तो न जाने उसका क्या हाल होता है।
और वो अपने डैड से पूछता है कि क्या वो उसका पिता नहीं है।
आप मेरे पिताजी नहीं हैं?
और बापू अशोक उसे बताता है कि बायोलॉजिकली मैं तो तेरा बाप नहीं हूँ, बट लॉजिकली देखा जाए तो मैं ही तेरा पालक हूँ और तेरा सारा सामान मेरे गोदाम में पड़ा है। ऐसा बोल के जब पुनीत को गले लगाता है तो सिर्फ गले लगाने से चचा अशोक की अस्थि चटक जाती है और superman का लॉजिकल फादर ऊपर निकल लेते हैं।
अरे बड़ा कमजोर लेग पीस है।
इसके बाद पुनीत सुपरस्टार बैटरी वाला टॉर्च लेके बर्फीली वादियों में पहुंच जाता है और टॉर्च को फेंकते ही बर्फ के अंदर घुस जाता है और तेज रोशनी के साथ धर्म पाजी का होलोग्राम रंगीन पर्दा लपेटे पुनीत superman को बताता है।
अरे लागोता कति दीवाना हो फोटो के।
और superman नाइनटीन सेवेंटी एट का क्लिप यूज करके पुनीत superman कॉस्ट्यूम पहन के उड़ जाता है। अब भैया आपको पता ही होगा कि superman अपनी कॉस्ट्यूम की धुलाई और स्त्री का खर्चा निकालने के लिए रिपोर्टर बन के काम करता है। तो यहाँ भी पुनीत superman करने अपना सपना साकार लगे हाथ बन जाता है पत्रकार। पत्रकार।
तो ये रहा कंफर्मेशन लेटर, मुझे नौकरी मिल गई है।
अब भैया इस superman को लुइस लेन तो मिलने से रही, इसलिए इसकी बजट और औकात के हिसाब से पुराने स्टॉक में पड़ी गीता दिला दी जाती है।
इतना बजट ना भैया मेरा।
अरे भैया गीता विश्वास नहीं, ओनली गीता। इसके बाद गुंडों की मीटिंग में दिखाया जाता है जहां टकला बॉब और कुछ चिलगोजे शक्ति कपूर को इन खच्चरों का लीडर बनाने की खुशी में ब्लू वस्त्रधारी डांसर के नृत्य का आनंद ले रहे होते हैं। इसके बाद कुछ चार पांच चिलगोजे हवाई जहाज को हाईजेक करके लोगों की हार्ट बीट बढ़ा देते हैं।
हाय दैया, हाय दैया, हाय दैया।
वाह क्या एक्टिंग कर रहा है।
अरे वाह देवियों क्या एक्टिंग किया है, इस बार का चौस्कर अवार्ड आप लोगों को ही दिया जाएगा।
हाय दैया।
और इत्तेफाक से गीता भी इसी प्लेन में होती है और पुनीत superman को पता चलते ही लाल कच्छा पहन के लोगों को बचाने के लिए उड़ जाता है। और तभी पापा धर्म का होलोग्राम हवा में हाथ हिला के हादसे को रोकने की कोशिश करता है। अब भैया एक ये superman थे जो हवा में उड़ रहे आउट ऑफ कंट्रोल प्लेन को हाथों से कंट्रोल करके जमीन में लैंड कराया था। और ये हमारा एक निकम्मा superman जो खड़े प्लेन पे पीठ रगड़ के धक्का मार के बोलता है, I saved this plane. और हाईजेकर को कूट पीट के लोगों को बचा लेता है। इसके बाद शक्ति कपूर का एक चिरकुट चेला उससे गद्दारी करके सारा माल पानी अपने पास रख लेता है। और ये बात टकला बॉब अपनी पूरी लाइफ में एड़ी चोटी का जोर लगा के रैपिडेक्स हिंदी स्पीकिंग कोर्स में सीखे हिंदी का यूज करके शक्ति कपूर को बताता है।
ग्रुप की चांदी का सेट नंबर छह के पास था, उसके दिल में बीमारी आ गया है, उससे सबक सिखाना पड़ेगा।
मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा।
और माल वापस लाने के लिए कस्तूरबा गांधी छात्रावास की नाबालिग छात्राएं जाती हैं जो लाल मिर्च बन के वहां पहुंच जाती है, जिनकी मॉनिटर होती है चंपा कली। और लड़ाई शुरू होते ही सारी छात्राएं कैमरे के लेंस के माध्यम से मुक्का गुंडों के थूत पे मारती हैं और चिरकुट चेला को निपटा के सोना चांदी च्यवनप्राश साथ ले जाती है। इसके बाद टकला बाप गीता को गोली मारता है, लेकिन पुनीत superman बालों वाला सीना दिखा के गोली हाथ में ले लेता है और गुंडों का पीछा करता है।
और रास्ते में गंजेपन का शिकार गंजेड़ी गुंडों की गैंग इन पर हमला करने के लिए रुक जाते हैं। और पुनीत superman सुसु ब्रेक का बहाना करके superman बनने भाग जाता है। और गुंडे अपना गंजेड़ी थूत घुसा के गीता के गुब्बारे की हवा निकाल रहे होते हैं। तभी सुसु ब्रेक से superman वापस आके इन सुतरी वालों की सुताई करके इनका ऑर्गेनिक गोबर निकाल देते हैं।
अच्छा चलता हूँ।
लाल दुपट्टा उड़ गया रे।
अब superman के कुछ दिन ऐसे ही निकल जाते हैं जहां वो अपने सुपर पावर से बच्चों के लिए भंडारा कराता है और बीच बीच में वक्त निकाल के गीता से गंदी बात कर लेता है।
मिस कॉल मारता किस देबू का हो।
नेक्स्ट सीन में देखते हैं जहां गीता हेलीकॉप्टर में बैठ के हवाई उड़ान की तैयारी में होती है। तभी एक रस्सी पंछी का एक पैर पकड़ के छत के किनारे में फेंक देता है
अरे तू ड्राइवर है कि स्क्रू ड्राइवर है बेवकूफ?
और गीता हेलीकॉप्टर का पकड़ के झूल जाती है।
गाइस प्लीज बचाओ।
और पुनीत superman भीड़ के बीच से आके सीना फाड़ के बगल वाले अंकल को अपना ऐश दिखा के बोलता है,
आज से हजार के तेरा घर जाएगा इसमें।
और बिल्डिंग के अंदर जाके लाल कच्छा ऊपर पहन के
गाइस प्लीज बचाओ।
आ रहा हूँ बहन, घुसा इंसान के।
गीता को रुई उधड़े टेनिस बॉल की तरह पकड़ लेता है और अपने वन हैंड से हेलीकॉप्टर का जॉब पकड़ के हैंड शेक करते हुए छत में ले जाके गीता और बबीता को बचा लेता है। अरे भैया क्या original story and screen play है भैया, तालियां होनी चाहिए तालियां।
चुप करें मैनेजर।
पूरा का पूरा सीन superman उन्नीस सौ अठहत्तर से कॉपी करके यहाँ पेस्ट कर दिया है। इसके बाद शक्ति कपूर की पुरानी हवेली का तारकोल मास्क वाला भूत इससे गद्दारी कर देता है और शक्ति कपूर फिर अपने कस्तूरबा गांधी छात्रावास की नाबालिग छात्राओं को इस भूत का सूत निकालने के लिए भेजता है।
हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है।
लेकिन ये वाला भूत कुर्सी पे एक ही पोजीशन में बैठ के गेंडू जनरेशन की बालिकाओं को ठोक पीट के रवाना कर देता है।
हाय दैया, हाय दैया, हाय दैया, मार डाला।
सिर्फ चंपा कली को अपने पास रख लेता है।
आइटम
ठार के कहीं का। और जब शक्ति कपूर चंपा कली को बचाने आता है तो ये साला भूत चंपा कली की कली के साथ खली बली कर रहा होता है और शक्ति कपूर इस मुरझाए फूल के माली पे खाद वाला पानी डाल के इसकी धुलाई कर देता है। और आखिर में इसके सूखे तने में गुलाब का कांटा डाल देता है।
हाय दैया।
अरे भैया इधर ये वन विभाग के आरक्षित पशु खुद एक दूसरे को मारे ले रहे हैं, जिससे superman के पास बहुत सारा खाली टाइम बच जाता है और लौंडियाबाजी करने के लिए गीता के पास चला जाता है, जहां गीता मुगल डांसर बन के पोर्क्यूपाइन का फुंतरा टोपे पे लगा के अपना वाहियात डांस का पेड प्रमोशन कर रही होती है।
अली बली चमत्कार नाम मेरा कलाकार।
और पुनीत superman गीता को टो करके हवा में उड़ जाता है जहां दोनों रात के अंधेरे में चर्बी वाला चमगादड़ बनके रात भर उड़ते हैं और गाना गाते हैं।
सब क्या छुपाओ तुझे सीने से लगाना है, प्यार में तेरे हाथ से गुजर जाना है, इतना प्यार किसी से पहली बार आ रहा हो, ला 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 ला।
इसके बाद शक्ति कपूर और टकला बाप दुनिया भर की सारी सरकारी पुस्तकालय में साढ़े सात दिन लगा के superman की कमजोरी ढूंढ निकालते हैं और वो इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि जिस तरह superman को क्रिप्टोनाइट, शक्तिमान को पापमणि और लोंडो को मियां खलीफा कमजोर कर देती है, वैसे ही पुनीत superman के लिए पौने बारह कैरेट का डुप्लीकेट हीरा उसे कमजोर करेगी। और नेक्स्ट सीन में पता चलता है गीता हैज बीन किडनैप्ड और उसे बचाने पुनीत superman शक्ति कपूर के अड्डे में पहुंच जाता है।
वाह भाई गिल्लू कालिया वाह।
और हीरो का हार पहनाते ही पुनीत डिस्चार्ज हो जाता है। और ये लोग उसे स्विमिंग पूल में रात भर तैरने के लिए फेंक देते हैं और खुद इंस्टाग्राम रील्स के मुजरों का मजा लेते हैं। और गाने के आखिर में पापा धर्म का होलोग्राम पुनीत superman को बताता है,
जो पानी से नहाएगा वो लिबास बदलेगा, जो पसीने से नहाएगा वो एक दिन इतिहास बदलेगा।
यह सुनते ही पुनीत हार निकाल के हवा में उड़ जाता है और शक्ति कपूर के पास जाके दस थैया दस थैया मार मार के शक्ति का कपूर जला देता है। लेकिन शक्ति कपूर मिसाइल छोड़ देता है और उसे रोकने पुनीत superman निकल जाता है। और शक्ति कपूर टकले बाप को बोल के एफ एम रेडियो का स्टेशन चेंज कर करके पूरी दुनिया में बम फोड़ने लगता है। और यहाँ आधे से ज्यादा सीन्स ओरिजिनल superman उन्नीस सौ अठहत्तर से कॉपी करके यहाँ पेस्ट किया जाता है, जैसे जमीन फटने वाला सीन, ट्रेन की पटरी ठीक करके superman के पिछवाड़े से ट्रेन निकलने वाला सीन।
कोई बात नहीं, हम तो
अरे भाई साहब, पहली बार कोई लौंडा देखा है जिसके प्राण पखेरु निकलने वाले हैं और ये खीसे निपोर रहा है।
ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे।
अब भैया इतनी बर्बादी होती है कि पुनीत superman भी नहीं रोक पाता, इसलिए पापा धर्म का होलोग्राम पुनीत के हॉल से उसकी बॉडी में झोल कर देता है और बोलता है पृथ्वी को उल्टा घुमा दे और अर्थ के साथ हो रहे अनर्थ को रोक दे। और superman मूवी का आइकॉनिक सीन जिसमें superman लाइट की स्पीड से अर्थ के अराउंड घूम के टाइम रिवर्स कर देता है, वो पूरा का पूरा सीन यहाँ जापानी टेक्निक से हल्का ब्लर करके पूरा सीन चेप दिया जाता है।
जिससे सारी बर्बादी को एडिटर क्लिप रिवर्स करके सब ठीक कर देता है। अब लुइस लेन का लाल कार भी ऊपर आ गया भाई। इधर टकला बाब और शक्ति कपूर टोपे वाले इंसान के साथ भाग रहे होते हैं
गोटी कल्टी मार।
और पुनीत superman इनका रिवर्स गियर लगा के पुलिस के हवाले कर देता है।
अबे जाता कहाँ है साले?
और पुनीत superman के हवा में उड़ते ही कहानी खत्म हो जाती है। तो बस भाई लोग आज की वीडियो में बस इतना ही है। और अगर आपकी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और वीडियो में comment किया करो भाई, comment किया करो, करो comment करो अभी, और चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगर आपके आसपास भी ऐसा कोई पैंट के ऊपर लाल कच्छा पहन के सांड के आगे गा हिलाता है तो पापा धर्म से संपर्क करे और सतर्क रहे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।